आपको सूट के बारे में कुछ और बता देना चाहते हैं कि सूट मिस भी चाहिए होता है, वांट मिस भी चाहिए होता है अगर चाहिए के पहले अगर कोई बस्तू हो तो हम ऐसे क्वेशन के साथ वांट लगा करके बनाएंगे अगर चाहिए कि पहले अगर भर्व हो तो फिर हम सूड लगा करके बनाएंगे आपके सामने हम दोपसन रखते हैं गौड कीजिए गाप लोग आँ मुझे कलम चाहिए यहाँ पर चाहिए कि पहले क्या है कलम है कलम एक परकार की बस्तू है तो इस कोशन को हम वांट लगा करके बनाएंगे सूड लगा कर अगर आप बनाते हैं तो फिर यह बनाना गलत हो जाता है और मुझे जाना चाहिए यहाँ पर चाहिए कि पहले क्या है जाना जाना कोई बस्तू नहीं है जाने परकार के यह भर्व है तो चाहिए कि पहले अगर भर्व अगर रहा है तो मैंसे क्वेशन को क्या करेंगे बिटान सूड लगा करके बनाने की कोशिस करेंगे अब जिसे कि मुझे कलम चाहिए I want a pen मुझे जाना चाहिए I should go अब जिसे कि चाहिए कि पहले जाना है तो जाना कोई बस्तू नहीं है इसलिए हम सूड लगा दिये मुझे कलम चाहिए I want a pen तो यहाँ पर चाहिए कि पहले बस्तू इसलिए इसकोशन को want लगा के बनाये है लेकिन आज हम सिर्फ सूड की बात करेंगे want की बात नहीं करेंगे अगर हम फिर हम दोनों नहीं को एक साथ अगर पराते तो फिर आपके साथ यह problem के रियर्ट हो जाएगा तो पहले आप यहाँ इसके बारे हम देख लिजे ताकि हमारे कमजोरे students को इसका लाद मिल सके जैसे कि हम सूड से हम आपको कुछ क्वेशन रखना चाहते हैं दूसरी बात हम आपको और बताना चाहते हैं आई भी यूदे ही सीट नेम एसन पी अचाहे सिमूलर हो चाहा पुल लो सब के साथ आपको सूड लगाना है और सूड के साथ हमेशा भी वन का ही परयोग करना है आप भूल से सूड के बाद भी टू भी थरी भी वन पलासायन जी चाह भी फाइफ का परयोग ना करेंगे तो चली आगे देख लेते हैं कोशन है पर देखते हैं जैसे कि मैं कोशन पहले से लिख रखे हैं जिसे कि एक नंबर में मुझे, दो नंबर में चाहिए, क्या चाहिए बिठा? लाना. अब यहाँ पर मुझे है, तो मुझे के अंगरेजी क्या लिखेंगे? आई लिखेंगे, नंबर 2 में चाहिए, तो चाहिए के अंगरेजी क्या लिखेंगे? सुड लिखेंगे यहाँ पर ह इसे को हम बढ़ा करते हैं थोड़ा साहूं नहीं तो चलिए हम पहले कुछ छोटे-छोटे कुशन इमापको दे देते ताकि आपके सिकाय दूर हो जाये आपके अनली कोशन है हम लोगों को जाना चाहिए इसको भी तोड़ लेते हैं एक नमबर में हम लोगों को दो नमबर में चाहिए, क्या चाहिए भई? जाना है, यहाँ पर हम लोगों को एक नमबर में आ जाएगा, भी एक नमबर में हम लोग है, यहाँ तो हम लोगों को नहीं होता, तो भी नहीं लिखते, दो नमबर में चाहिए नहीं होता, तो आप यह आप वो नहीं लिखते चलिए अगली कोशन के और देख लेते हैं अगली कोशन है तुम्हें खेलना चाहिए तुम्हें खेलना चाहिए तुम्हें खेलना चाहिए इसको तोड़ते हैं यहां पर एक नमबर में तुम्हें दो नमबर में चाहिए क्या चाहिए खेलना आप यहां पर तुम्हें के अंग्रेजी क्या लिखेंगे आप लोग यहां यू लिखेंग नमबर तीन में खेलना है तो क्या लेगे विठा इसका अंगरे जी पले लिखेंगे तो जहां तो मेरा ख्याल तुमें है तो यू है तुमें नहीं होता चाहिए तो सुड है चाहिए नहीं होता तू सुड नहीं होता नमबर तीन में खेलना अगर नहीं होता तो फिर यहां पल लिखना चाहिए उन लोगों को लिखना चाहिए इसको कर लेजिए आप लोगे है पड़ए हैं क्ट लिखत लिखना कि बांच life Gurम लाज intimate यह डवलू आराइटी तो जहात में मेरा सवाल है कि यह बहुत हम आपके जी-जी कोशन दे रहें ताकि आपकी अपकी सिखाया दूर हो जाए चलिए अगली कोशन देखते हैं अगली कोशन है यहां उसे टालना चाहिए उसे टालना चाहिए एक नमबर में उसे दो में चाहिए क्या चाहिए टालना उसे तो क्या लिखे गया है कि लिखे गा दो मबर में चाहिए तो क्या लिखे गया शुट नमबर तीन में चाहिए तो वाग नहीं लिखते तो सीधा सफाधितम आपको बहुत इजी-जी कोशन हम दे रहे हैं चलिए अगली कोशन है यहां कि मेरे भाई को खरिदना चाहिए एक नमबर में मेरे भाई को दो नमबर में चाहिए माई ब्रादर दो नमबर में चाहिए है तो सूड लिख लेजिए नमबर तीर में खरिदना है तो किसी भी कोशन को आप तूर करके बनाईए जैसे कि आपका कम्प्रेन हुआ किसा कलास में पढ़ते हैं घड़ जाकर के सारी बात को हम लोग भूल जाते हैं तो आपको यही रा करने के पहले आप तोर करके बनाईएगा तो बड़ा सभी बड़ा कोशन आपको बनाना हाड हो जाएगा तेकर मैं आपसे यह कहना चाहता हूं कि जब इस वीडियो को देख ले तो सुड का जो अब देख लीजेगा उसको देखना ना बोले ताकि आपका पूरा प्रोब्ल बाई को आना चाहिए एक में तुम्हारे भाई को दो नंबर में चाहिए क्या चाहिए तो आना तुम्हारे भाई क्या लिखेगा आप यूर अ ब्रादर चाहिए तो क्या लिखेगे बेटा सुड लिखे ले जिए नंबर तीन में आना है तो आ लिखेंगे आप लोग यहां कम लिखेंगे चली आगे ओर कॉशन देख लेते हैं हम ताकि आपका पूरा सिकाइद दूर हो जाए अगली कोशन हम देख लेते हैं हम लोगों को अप्रास बड़ा कर देते हम लोगों को रोटी खाना चाहिए एक नमबर में हम लोगों को दो नमबर में चाहिए क्या चाहिए विठा खाना क्या खाना रोटी अब यहां पर देख लीजिए आप यहां एक नमबर में हम लोग है तो क्या लिखेगा भी हो नमबर दो में चाहिए है तो सूड लिखेंगे नमबर तीन में खाना है तो इट लिख लिजिए रहा सवाल रोटी का तो रोटी क्या लिखेंगे बरेड लिखेंगे अब एक हम लोगों को दो में चाहिए क्या चाहिए खाना क्या खाना रोटी हम लोग हो गया तुभी हो गया हम लोग नहीं तुभी नहीं दो में चाहिए तुसुड चाहिए नहीं तुसुड नहीं खाना है तुट लिखेंगे खाना नहीं तुट नहीं रही बात यहाँ पर र तो बिटा ख्या लिखें जब रेड याद रखेगा रोटी आठा से बनता है आठा गिनने की चीज नहीं है तो अचीज इसे गिना ही नहीं जाए उसके साथ यह लगाना गलत है यानि अवरेड नहीं लिखेंगे आप चलिए अगली कोशन पर हम तरह से गौर कर लेते हैं आपकी अगली कोशन यहाँ पर हम डाल लेते हैं गौर कीजिएगा कि तुम है अंग्रेजी बोलना चाहिए इसको भी डिवाइट कर लेजिए आपर एक नमबर में तुम है दो नमबर में चाहिए क्या चाहिए बोलना क्या बोलना विटा अंग्रेजी तुम है तो क्या लिखे गहां यो दो नमबर में चाहिए है तो क्या लिखेंगे यहाँ पर हम लोग सोड लिखेंगे नमबर तीर में बोनना है तो आप यहाँ पर यह स्पीक लिख लिजिए रही बात अग्रेजी की तो इंगलिश E-N-G-L-I-S-H हम आपको तरह सा हलका सा बड़ा कोशन के उड़ले चलते हैं आप हिम्मत नहीं छोटा कीजिए जब भी आप किसी भी कोशन को बिटा तोर करके बनाएंगे तो हर कोशन बनाना आपके लिए बहुत यह असान हो जाएगा तो इसलिए ड़ने के जरुद नहीं है ड़ने से कुछ नहीं होता है इसका एक की निदाने के कोशन को तोरिए पाट पाट कीजिए और उस लॉंग कोशन को भी बनाना सिक जाएगे चलिनले माप उत्रा से लॉंग कोशन के औरले चलते हैं बोर कीजे कहाँ पर आप आपके अंगली कोशन है मुझे पानी लाना चाहिए मुझे पानी लाना एक में मुझे दो नमबर में चाहिए क्या चाहिए लाना क्या लाना बिटा पानी अब यहाँ पर मुझे तो मुझे के अंगरेजी क्या लिखेंगे आई दो में चाहिए है तो क्या लिखेंगे सोट नमबर तीन में लाना के अंगरेजी क्या लिखेंगे ब्रिंग पानी के अंग्रेजी क्या लिखेंगा आप लोग यहाँ पर यह वाइटर लिखेंगे इससे भी थुरा सा और हम बड़ा कोशन करते हैं थुरा सा गौर कर लीजिएगा अगली कोशन है यहाँ मुझे पीने के लिए पानी लाना चाहिए इसको डिवाइट कर दीजिए यहाँ पर एक नमबर में मुझे दो नमबर में चाहिए क्या चाहिए लाना क्या लाना पानी क्यों पीने के लिए अब यहाँ पर एक नमबर में मुझे है तो मुझे कैंग्रेजी क्या लिखेगा आई लिखेगा नंबर 2 में चाहिए है तो यहां पर आप सुड लिख लिजिए नंबर 3 में लाना है तो क्या लिखेंगे भाई यहां पर ब्रिंग लिख लिजिए क्या लगना चाहिए पानी तो आप यहां पर विटा वाटर लिख लिजिए चोथे नंबर में पीने के लिए ह तो टू के बाद क्या लिखेंगे डी आर आई एन के तो जहां तक मेरा ख्याल है कि आपको लोग कोशन में कोई प्रोग्लेम की रिएट नहीं होना चाहिए अगली कोशन यहां पर देख लेते हैं हम के हम लोगों को हम लोगों को स्कूल जाना चाहिए अब इसको डिवाइट कीजिए एक नमबर में हम लोगों को दो नमबर में चाहिए क्या चाहिए जाना काहां जाना इस तरह से आप कोशन को तोड़िए गाना आपको भी तोड़ने आ जाएगा और आपका सारा प्रोग्लेम की रिएट जो होता है आपके साथ वो खतम हो जाएगा हम लोग है तो भी लिखेंगे नमबर दो में चाहिए है तो यहां पर सोड लिख लिजिए नमबर तीन में ज और इसे बना यही चीज़ हम नहीं जानते हैं तो जब भी एक नमबर जानना ओतो हम किसे की सहाथा से क्कड़ने की कोसिस करें किसे से ख esk非 थख मुझे एक ओगया मैं तुम्हें चुहोगी तुम्हें टहल स्थतुम्हें च्यांओ उसी तरह स्कूल छोगत हैहिए औरonne हम लोगों को जाना चाहिए तैंस लूग chat 2019 नमबर हो जाएगा आप लोग इस तरह से क्या काम करेंगे एक नमबर पकड़ लेंगे एक नमबर पकड़ने के बाद आपका सारा प्रोब्रेम खत्म हो जाएगा चलिए अगली कोशन देख लेते हैं यहां पर के कि तुम्हें कि बगीचे में कि तहलना कि चाहिए तुम्हें बगीचे में टहलना चाहिए चलिए तुम्हें इसको साफ कर देते हैं से आई आगे बिटा यहां चलिए तुम्हें बगीचे में टहलना चाहिए इसको तुम्हें दिभाइट कर लेजी आप लोग यहां पर एक नमबर में तुम्हें दो नमब अगर में चाहिए चाहिए क्या चाहिए तो टाले और नमबर तीन में टालना है तो क्या लिखेंगे वाग बगीचे में है तो इन दा गार्डेन तुम्हें है तो यू है तुम्हें नहीं तो यू नहीं चाहिए है तो सूड है चाहिए नहीं तो सूड नहीं टालना है तो वाग है टालना नहीं तो वाग नहीं बगीचे में है इंदिगाड अब यहां पर मेरे कोई विद्यारती जी सवाल करें कि सब्सक्राइब में मैंगो के नहीं लिखें तुम आपको बताना यह चाहते हैं को शर्म में रहे तमना मैंगो लिखेंगे आप नहीं रहे तो फिर मैंगो क्यों लिखेंगे आप पुस्वों चेलीजिये आ चलिए कुछ और कोशन बता करके हम आपको हम फिरी कर देते हैं आपके अगली कोशन यहां पर देख लेते हैं उसे कलम खरिदना चाहिए उसे कलम खरिदना चाहिए एक नमबर में उसे दो नमबर में चाहिए क्या चाहिए विटा खरिदना क्या खरिदना कलम अब यहां पर उससे है तो क्या लिखेंगे ही दो नमबर में चाहिए तो क्या लिखेंगे हाँ यह सुड डाल दीजिए नमबर तीन में खरिया खरियर ना है तो क्या लिखेंगे बाई रही सवाल का राम की तो बिटा आप यहां पर आप यह लिख लिजिए चलिए इसको तरह सा बड़ा कर देती, इसी कोशन को बड़ा करते हैं उसे उपर वाला छोटा कोशन, नीचे ये बड़ा कोशन उसे लिखने के लिए कलम खरिदना चाहिए इसको तोड़िए अब दोनों कोशन में गौर केजिए इसमें नया बात क्या जोट लिए इसमें नया बात आके क्या जोटा है लिखने के लिए तो जो बात अंत में जोटा है वो अंत में बनेगा एक नमबर में उसे दो नमबर में चाहिए क्या चाहिए खरिदना, क्या खरिदना कलम क्यों लिखने के लिए अब जिसे कि उसे का लम खरिदना चाहिए तो ही सुड़ भाईयर पें लिख लेजिए पांचना वार्ड जो है ये लास्ट मजूद जुटा है तो फिर अंत पर बना लीजिए अब देखें कैसे बनाते तो आसे गौर कीजेगा आप यहां पर एक नमबर में उसे तही हो जाएगा दो नमबर में चाहिए तो क्या लिखेंगे यहां यह सुड़ लिखेंगे नमबर तीन में क्या है खरिदना है तो क्या लिखेंगे बाई लिखेंगे कलम है तो क्या लिखेंगे बिटा यहां अब तेन लिखेंगे यह सुड़ बाईयर पे लिखे आप तो बिटा यहाँ पर कलम के सांस से छूपा होता हम कलम से लिखते हैं ऐसा हो सकता है कि आप कलम छोड़ देजिए हाथ में कलम पकरवे नहीं की जोर अपने आप लिखाना शुरूआ जाएगा तो याद रखेगा जब भी टुराइट अगर आए तो राइट के बा चाहिए उसे जाना चाहिए उसे की एक में उसे दो में चाहिए क्या चाहिए जाना तो ही ही के बाद सूर्ट सूर्ट के बाद लिखा गो लिखेंगे इसका निगेटी बन जाएगा ही इसका इंट यह एक नमबर हो गया यह दो नमबर हो गया नमबर तीन देख लेते हैं नमबर की नहीं हापर इसको इदर अरजेस्ट कर देते हैं आप लोग मेंटन कर लीजिए गा तुरासा चौथा नमबर इसका हम बना देते हैं जोड ही नाट गो हो गया और पांचमा नमबर देख लेते तुराएं पर हम वाई डवलु एच वाय वाई सोड के वाद ही यह के वाद गो जिस तरह समें कोशन का निगेटिव इंटोगेटिव बनाना सिखा दियूं उसी तरह पर अगला कोशन का भी बना लीजेगा इसके बाद ही प्रोब्लेम अगर होगा ताप मेरे कमेंट बक्स में अपना प्रोब्लेम लिखना नहीं भूलिएगा और मैं आप लोगों से एक रिक्वेस्ट करता हूँ कि तरह साप लोग मेरे चैनल को सबस्क्राइब करें और सेर करना नहीं भूले ताकि आपको मतलब अगला मेरा वीडियो आपको मिल सके तो आज के लिए तना ही मेरा वीडियो देखने के लिए आप लोगों को लोट्स अफ ठैंक्स